दिनेश चौधरी। आज हम हिंदी व्याकरण में एक महत्वपूर्ण प्रश्न पर चर्चा करेंगे जिसका नाम है विराम चिन्ह यानी पंक्चुएशंस, जिसका फायदा हमें हर प्रश्न में होगा, चाहे वह निबंध हो, ब्रीफ हो, आंसर इन वन लाइन हो। आइए देखते हैं हमारी भाषा को सुंदर और सुदृढ़ बनाने के लिए विराम चिन्हों का अभ्यास। निम्नलिखित वाक्यों को अगर हम ध्यानपूर्वक पढ़ें तो हमें मिलता है पहला वाक्य, सुनो मत जाओ। दूसरा वाक्य, सुनो मत जाओ। पहले वाक्य में सुनो के बाद कुछ रुकने से वाक्य का अर्थ हो गया है बात सुनो मत जाओ। दूसरे वाक्य में मत के बाद अल्प विराम चिन्ह लग जाने से वाक्य का दूसरा ही अर्थ हो जाता है अल्प विराम चिन्ह यानी कॉमा। दूसरा ही अर्थ हो गया है कि किसी की बात मत सुनो और चले जाओ। स्पष्ट है कि विराम चिन्हों का प्रयोग हमारे कथन के अर्थ में आश्चर्यजनक परिवर्तन कर देता है। आइए हम विराम चिन्हों को विस्तार से समझें। ये उनके कुछ संकेत हैं, जैसे पूर्ण विराम यानी फुल स्टॉप, अर्ध विराम सेमीकॉलन, अल्प विराम यानी कॉमा, प्रश्नवाचक चिन्ह यानी मार्क ऑफ इंटरोगेशन, विस्मयादिबोधक यानी मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन, उद्धरण चिन्ह इन्वर्टेड कॉमा, योजक हाइफन, निर्देशक चिन्ह डैश, विवरण चिन्ह साइन ऑफ फॉलोइंग, लाघव चिन्ह साइन ऑफ एब्रीवेशन, लाघव चिन्ह, कोष्ठक चिन्ह ब्रैकेट, उपविराम कॉलन। अब इन चिन्हों के संबंध में विस्तार से समझ लिया जाए। पहला, पूर्ण विराम यानी फुल स्टॉप। वाक्य के पूरा हो जाने पर इस चिन्ह का उपयोग किया जाता है। केवल प्रश्नवाचक अथवा विस्मयादिबोधक चिन्ह को छोड़कर सदैव ही वाक्य के अंत में पूर्ण विराम चिन्ह लगाना चाहिए, जिससे वाक्य पूरा हुआ है इस बात की जानकारी मिलती है। जैसे मेरा भाई घर से वापस आ गया है, है के बाद पूर्ण विराम, फुल स्टॉप। दूसरा, अर्ध विराम सेमीकॉलन। जहां पूर्ण विराम की अपेक्षा उसकी तुलना में कम रुकना होता है वहां अर्ध विराम चिन्ह लगाया जाता है। जैसे जो काम मैं आज पूरा नहीं कर सका हूं, अर्धविराम, वह कल पूरा हो जाएगा। और एक एग्जाम्पल, वह व्यक्ति मुझसे अधिक बुद्धिमान है, अर्धविराम, मुझसे अधिक सहनशील है। तीसरा, अल्प विराम कॉमा। एक ही प्रकार के शब्दों के बीच बीच में अलगाव देने के लिए अथवा उपवाक्यों का परस्पर आपस में संबंध जोड़ने के लिए इस चिन्ह का उपयोग किया जाता है। जैसे मनीष आज सुरेश, मोहन, रमेश और अनीता के साथ घूमने गया था, तो यहाँ पर सुरेश, मोहन और रमेश के बीच कॉमा है। मैं सोचता रहा, कॉमा, खाता रहा और उस दृश्य को देखता रहा। तीसरा, बोल बोल कर याद करना, लिख लिख कर अभ्यास करना तथा बार बार पढ़ना परीक्षा की तैयारी के लिए आवश्यक है। इस तरह से हमने देखा अल्प विराम का उपयोग।
अब हम देखेंगे प्रश्नवाचक चिन्ह। वाक्य में प्रश्न पूछने के बाद सदैव हमेशा प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे, आप इस समय क्या काम कर रहे हैं? वहाँ कौन खड़ा है? तुम कहाँ गए थे? इन सभी प्रश्नों में, इन सभी वाक्यों में अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह आता है। विस्मयादिबोधक अथवा संबोधन चिन्ह। वाक्य में कोई भावावेग, कोई विस्मय प्रकट करने वाले अथवा संबोधित करने वाले वाक्यों के बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह लगाया जाता है। जैसे, आह, कितना अच्छा होता कि मैं कल यहाँ आ गया होता। दूसरा, वाह, क्या बात कही आपने। आह, वाह, काश, शाबाश, अरे, उफ, ये सब वाक्यों में विस्मयादिबोधक चिन्ह आएगा। उद्धरण चिन्ह, जहाँ किसी का कथन, कोई स्टेटमेंट, कोई बात, कोई डायलॉग ज्यों का त्यों एज it is उद्धृत किया गया हो, रेफर किया गया हो, लिखा गया हो, वहाँ दो दो उद्धरण चिन्ह यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाए जाने चाहिए। किंतु जहाँ किसी विशिष्ट वस्तु अथवा पदार्थ की ओर विशेष ध्यान आकृष्ट करना हो, वहाँ एक एक उद्धरण चिन्ह यानी सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाई जाती हैं। जैसे नेहरू जी ने कहा था, आराम हराम है, ये उनका स्टेटमेंट था, एज it is आया, इसके लिए डबल इन्वर्टेड कॉमा। दूसरा वाक्य, रामचरितमानस तुलसीदास जी का अमर काव्य ग्रंथ है। यहाँ पर एक पर्टिकुलर ग्रंथ के नाम का उल्लेख हो रहा है, इसके लिए उसको सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में रखा गया रामचरितमानस को। तो ये प्रयोग था उद्धरण चिन्ह का। आइए देखते हैं सातवां मुद्दा, यानी योजक हाइफन। योजक चिन्ह का प्रयोग अनेक स्थितियों में होता है, जैसे शब्द युग्मों के बीच में, विशेष रूप से द्वंद्व समास के बीच में। उदाहरण, कर्ण दुर्योधन यानी कर्ण और दुर्योधन, स्वर्ग नरक यानी स्वर्ग या नरक। संबंध कारक की विभक्ति का, की और के को बीच से हटाकर, उदाहरण के तौर पर रामबाण यानी राम का बाण, राजकन्या राजा की कन्या। सादृश्य मूलकता बताने वाले यानी एक समान सा अर्थ बताने वालों के लिए सा, सी और से, उसके बीच में यह हाइफन का इस्तेमाल होता है। जैसे कर्ण सा यानी कर्ण जैसा, रावण सा यानी रावण के समान। आठवां निर्देशक चिन्ह यानी डैश, उदाहरण की ओर संकेत करने वाला अथवा निर्देश वाक्य के बाद प्रयुक्त होने वाला चिन्ह निर्देशक चिन्ह कहलाता है। जैसे निम्नलिखित का प्रयोग वाक्य बनाकर कीजिए। डैश, इस पार प्रिय तुम हो, मधु है उस पार न जाने क्या होगा। डैश बच्चन यानी हरिवंश राय बच्चन जी की ये पंक्ति है। तो ये डैश शब्द, डैश का प्रयोग इस तरह से किया जाता है लेखन के समय। विवरण चिन्ह, साइन ऑफ फॉलोइंग, जब किसी बात का उत्तर अगली पंक्ति में दिया गया हो वहाँ विवरण चिन्ह लगाया जाता है। जैसे परिवार दो प्रकार के होते हैं, एक संयुक्त परिवार, दो एकल परिवार।
लाघव चिन्ह शब्दों को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए यह चिन्ह प्रयुक्त किया जाता है शॉर्ट फॉर्म के लिए। जैसे डॉक्टर कमल सत्यार्थी, ईस्वी के लिए ई डॉट, यानी इस तरह से लाघव चिन्ह का उपयोग होता है। कोष्टक चिन्ह, कोष्टक चिन्हों का उपयोग निम्नलिखित तीन रूपों में किया जाता है, जैसे क्रम सूचक अंकों में, जैसे रोमन में जब हम लिखते हैं वन टू एंड थ्री, अथवा अक्षरों के साथ जैसे क ख, या वाक्य के भीतर आए किसी शब्द को स्पष्ट करने के लिए, जैसे अपने भाइयों ब्रैकेट भरत कॉमा लक्ष्मण और शत्रुघ्न कोष्टक कंप्लीट के प्रति राम बहुत उदार थे। समानार्थी शब्दों को स्पष्ट करने के लिए भी कोष्टक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे अर्जुन दाएं बाएं दोनों हाथ से धनुष चलाने वाला सव्यसाची कोष्टक कंप्लीट था, यानी अर्जुन दाएं बाएं दोनों हाथ से धनुष चलाने वाला सव्यसाची उपविराम कॉलन। निम्नलिखित स्थितियों में इस चिन्ह का प्रयोग होता है, जैसे जहां वाक्य बीच में तोड़कर आगे या नीचे कुछ निर्देश दिया गया हो, जैसे ऊपर दिया यही चिन्ह। दूसरा, जहां किसी बात को अलग करके दिखाना हो, जैसे दहेज एक सामाजिक कलंक। धन्यवाद।